Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं NewsLIVE में। दोस्तों, अगर यूपी के बाहुबली नेताओं की बात करता हूं तो Mukhtar Ansari का नाम सबसे ज़्यादा सर्वोच्च पर रहता है और Mukhtar Ansari को लेकर लगातार बातें होती रहती है। बात करें तो Mukhtar Ansari फिलहाल बांदा जेल में बंद हैं और वो अपने अलग-अलग मामले की लड़ाई लड़ रहे हैं। वहीं बात करें तो समाजवादी पार्टी से लेकर बहुजन समाज पार्टी से लेकर तमाम ऐसे लोग हैं जो अपने अपने अलग-अलग बयानों को लेकर काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में बने रहते हैं। लेकिन इस समय भारतीय जनता पार्टी के एक मंत्री हैं जिन्होंने Mukhtar Ansari को लेकर एक ऐसा बयान दे दिया है जिसके बाद उनके, अ, जो समाजवादी पार्टी के समर्थक, जो बहुजन समाज पार्टी के समर्थक या फिर यूं कह लें कि जो Mukhtar Ansari के समर्थक है वो काफ़ी ज़्यादा लताड़ते नजर आ रहे हैं। जी हां, बात करें तो जेल में बंद बाहुबली Mukhtar Ansari को लेकर YOGI सरकार में मंत्री आनंद स्वरूप शुक्ला ने समाजवादी पार्टी और कांग्रेस पर हमला बोल दिया है। मंत्री ने कहा है कि कांग्रेस और समाजवादी पार्टी ने Mukhtar Ansari को बचाने की कोशिश की है। बलिया में पत्रकारों के साथ बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि गाजीपुर में जिस Mukhtar Ansari ने हमारे तत्कालीन विधायक कृष्णानंद राय और उनके छह सहयोगियों को गोलियों से छलनी कर दिया था, उसी Mukhtar Ansari को बचाने में समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के सभी लोग जुटे हुए हैं। आनंद स्वरूप ने निशाना साधते हुए कहा कि समाजवादी पार्टी के शासनकाल में गाजीपुर जेल की जिस बैरक में Mukhtar Ansari रहता था उसे होटल की तरह बना दिया गया था। उस दौरान गाजीपुर के जिलाधिकारी जेल में जाकर Mukhtar Ansari के साथ खेल खेलते थे। आज वहीं Mukhtar Ansari बांदा की जेल में चारपाई और मच्छरदानी मांग रहा है। यूपी के मंत्री ने आगे कहा कि पंजाब में भी कांग्रेस की सरकार ने जेल में बंद को 5 स्टार सुविधाएं दी थी। तो वहीं बात करें तो जो Mukhtar Ansari के समर्थक हैं वो आनंद स्वरूप शुक्ला को जमकर लताड़ते नजर आ रहे हैं और उन लोगों का कहना यह है कि आपकी सरकार यानी कि YOGI सरकार बस एक समुदाय के लोगों को, समुदाय के नेताओं को टारगेट करती है और खुद के पार्टी के नेताओं को इस, इससे भी बढ़िया बढ़िया सुविधाएं देती है, जिसमें कि, अ, ब्रजेश सिंह का नाम लिया गया। इसके अलावा बात करें तो धनंजय सिंह का नाम लेकर तमाम लोग ये कह रहे हैं कि ये भारतीय जनता पार्टी के समर्थक हैं, दिग्गज नेता भारतीय जनता पार्टी के हैं और इसलिए इन्हें भी इस प्रकार की सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार है तो उनको बेहतर सुविधा मुहैया कराई जा रही है, लेकिन Mukhtar Ansari बहुजन समाज पार्टी के हैं इसलिए उनके साथ भारतीय जनता पार्टी जो है वो अन्याय करती नजर आ रही है। खैर, इस पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। धन्यवाद।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.